कॉंग्रेस के वरिष्ट निता और मद्द प्रिदेश के पूर्व मुख्य मंत्री दिग्विज़ सिंग अक्सर अपने विवादित बयानों को लेकर चर्चा में रहते हैं हाली में दिग्विज़ सिंग एक विवादित बयान के लिए सुर्खियों में चाय हुए हैं जसमें उन्होंने कहा है कि मुसल्मानों से ज़्यादा गैर मुसल्मान आयसाई के लिए जासूसी कर रहे हैं कॉंग्रेस के वरिष्ठ नेता दिग्विज़ सिंग अक्सर सुर्खिया बटोरने के चकर में ऐसा विवादित बयान दे देते हैं कि उन्हें तारीफ कम बलकि आलोचना जादा तर मिलती हैं चाहे पुलवामा हमला को लेकर केंद्र सरकार पर उंगली उठाने की बात हो या सर्जिकल स्ट्राइक का सबूत मांगने की कहानी या फिर हिंदू आतंखवाद की बात हो दिगविजर सिंग हमेशा सुर्खियां बटोरते रहते हैं यह अलग बात है कि उन्हें तारीफ कम आलोचना जादा मिलती हैं हाले में जो उन्होंने बयान दिया कि मुसल्मानों से ज़्जादा गैर मुसल्मान ISI के लिए जासूसी कर रहे हैं इसके साथ ही दिगविजर सिंग ने बिजेपी और बजरंग दल पर पाकिस्तान की खूफिया एजंसी ISI से पैसा लेने का आरोब भी लगाया है जो की कॉंग्रेस के लिए फास बन गई है आपको बता दे कि पहला मौकर नहीं है दिगविजर सिंग ने ऐसे बयान दिये हूँ एक बार उने कहा था संग की विचार धारा से प्रभावित लोगो द्वारा ही माले गाउं विस्फोर्ट मक्का मस्जिद विस्फोर्ट समझोता एक्स्प्रेस ब्लास्ट जैसी घटना को अंजाम दिया गया था तो वहीं आज इस रिपोर्ट के जरिये हम बताने जा रहे हैं ऐसी ही दिगविजर सिंग की विवादित बयानों के बारे में जो अक्सर कॉंग्रेस के लिए मुसीबत बन जाती है साल 2019 की जुलाई का एक विवादित बयान चर्चा में आया था जिसमें कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता और मद्रप्रदीश की पूर्मु मुख्यमंत्री दिगविजर सिंग ने आरोप लगाया कि भाजपा और RSS लोगों को भीड हिंसा के लिए उक्सा रही है दिगविजर सिंग ने कहा देश में भीड हिंसा के दो कारण है पहला ये कि लोगों को समय पर न्याय ना मिलना इसलिए लोगों के अंदर गुस्सा है दूसरी वज़े ये है कि भाजपा और RSS एक साथ है इनकी कारेकरता लोग भीड हिंसा के लिए उक्सा रहे है इसके अलावा 27 अप्रेल 2019 में प्रधानमंत्री को निशाना साथते हुए कहा आजकल गूगल पर फेक को टाइप करो तो किसका फोटो आता है मोपाल में आयोज़त कारेकरम के दोरान दिगविजय सिंग ने कहा कि विश्व में इनकी शोहरत इस बात से है कि इनसे जूटा प्रधानमंत्री किसी देश का नहीं है इतना जूट बोलते हैं तो वहीं 23 अप्रेल साल 2019 में मुंबई हमले में शहीद हिमंत करकरे पर वीजेपे प्रत्याशी साध्वी प्रग्या के विवादित बयान पर कॉंग्रेस प्रत्याशी दिगविजय सिंग ने कहा कि जो संग की मर्जी के खिलाफ बोले वो दीश द्रोही है भारत के शहीद भी अगर संग को पसंद नहीं तो वो शैतान है तो वहीं एक विवारत बयान से उन्हें काफी अलोचनाओं का सामना करना पड़ा था बता दे कि 20 अपरेल साल 2019 में हिंदुत एवं हिंदु आतंकवाद के बारे में जब दिगविजय सिंग से सवाल पूछे गए तो जवाब में उन्होंने समवादातों से कहा था कि आप लोग हिंदुत शब्द का उपयोग क्यों करते हैं हिंदुत शब्द मेरी डिक्सनरी में है ही नहीं तो वहीं 29 मार्च 2019 दिगविजय सिंग ने कहा मैंने सिर्फ संगी आतंकवाद कहा है जो आज भी कहता हूँ कोई मुझे विलकल्प दिखा दे क्योंकि हिंदु आतंकवाद कभी नहीं कहा जो लोग पकड़े गए और अब छूट रहें क्योंकि प्रोसिक्योसन और डिफेंस एक साथ है तो वहीं 15 फरवरी 2019 पुलवामा आतंकी हमले परदी विजय सिंग ने एक विवादत बयान ट्विट किया था ट्विट पर लिखा था कि मैं इस कायराना हमले की निंदा करता हूँ और वीर शहीदों को स्रद्धांजली अर्पित करता हूँ क्या मोदी जी आपको याद है कि सरकार में जैशे मुहम्मद के प्रमुख आतंकवादी मशूद अजहर को छोड़ा था आतंकवादी से समझोता करना किसी भी परिस्थिती में उचित नहीं है तो वहीं बात है 18 जून 2018 के दिविजय सिंग का बयान जितने भी हिंदू धर्म वाले आतंकवादी पकड़े गये हैं सब संग के कारे करता रही है महात्मा गान्दी की हत्या करने वाला नाथुरम गोड से भी आरेसस में रहा है दिविजय सिंग ने आरेसस को निशाना साथते हुए ये कहा था तो वहीं बात करते हैं साल 2017 में अप्रेल की उन्होंने सेना पर कश्मीरियों को मारने का आरोप लगाया था दिविजय सिंग ने कहा था कि कश्मीरियों को घाटी में तैनात सेना भी मारती है और आतंकी भी मारते हैं कश्मीरियों को आतंकी और दोनों मारते हैं कश्मीन में युवाओं द्वारा CRPF जवानों के साथ बच सलूकी और कश्मीरी युवा को कथी तौर पर जीप के आगे बांध कर घूमने का वीडियो सामने आया जिसके बाद कॉंग्रेस महासचिव दिगविजर सिंग ने ये ब मेरे बारे में जूट फैलाया और मध्यप्रदीश की कर्मचारी मुझसे नाराज हो गए और यह पार्टी की हार का एक मुख्य कारण बन गया कॉंग्रेस महासचिव ने आरोप लगाया कि प्रदीश की बिजेपी सरकार कर्मचारियों के साथ सौते लाव ब्याहार कर रही ह और उसकी कतनी और कर्णी में फर्क है इस तरह कि कई विवादित बयानों को लेकर दिगवीजर सिंग हमेशा सुर्खियों में रहते हैं SPN 9 Newsroom से शूती की रिपोर्ट